इस बात से कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि khesari lal yadav आज के समय में भोजपुरी के सुपरस्टार है, ट्रेंडिंग स्टार है और जिसके लिए वो हर समय हर रोज़ मेहनत करते हैं और अपने चाहने वाले को इंटरटेन भी करते रहते हैं, जिसके ही बदौलत आज उनके गाने महीने भर में 100 मिलियन 200 मिलियन व्यूज आसानी से क्रॉस करते जा रहे हैं। खेसारी यादव जिस स्थान पर आज है वहाँ पर बने रहने के लिए थोड़ा सा उनको ये भी ध्यान रखना ज़रूरी है कि उनकी वजह से फिर से समाज में अश्लीलता की एंट्री न हो, क्योंकि वो जिस स्थान पर है वहाँ से अगर कोई भी लकीर खींचते हैं तो उनको देख के छोटे सिंगर फॉलो करेंगे, तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि खेसारी यादव का ये गाना जो dj baigan वाला गाना है वो बुरा है, ख़राब है, क्योंकि जहाँ तक इस सॉन्ग की ऑडियो को हम सुनते हैं तो एकदम से फनी लगता है, जिसमें khesari lal ने पूरी जी जान से पब्लिक को इंटरटेन करने की कोशिश भी की है और देहाती लुक हो या कॉमेडी वाला, इसमें तो इनका कोई जवाब ही नहीं है। पर इस गाने का जो वीडियो फिल्माया गया है, जिस तरीके से वो वीडियो की शूटिंग की गई है, वो कहीं ना कहीं समाज के लिए अनकंफर्टेबल है, ठीक नहीं है। मेरा khesari lal yadav जी से ही कहना है, क्या आप इस video song को अपनी पूरी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हैं? नहीं देख सकते ना। तो जब आप नहीं देख सकते तो फिर लोग कैसे देखेंगे? तो प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि आपको देख के छोटे-छोटे सिंगर भी फिर से भोजपुरी को अश्लीलता की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे। आज Pawan singh, खेसारी यादव, रितेश पांडे, अंकुश राजा जैसे कलाकारों के वजह से ही हमारी भोजपुरी बहुत ही ऊपर तक बड़ी मुश्किल से पहुंची है। तो प्लीज़ आप कोई ऐसी लकीर अब ना खींचिए जिससे कि समाज में फिर से अश्लीलता फैले और लोग भोजपुरी गानों को देखने में शर्मिंदगी फील करें। तो मेरा आपसे बस रिक्वेस्ट है, वीडियो बनाने का मतलब मेरा यही है, गाने का बायकट करना नहीं है, बस अश्लीलता का विरोध है। आप क्या कहेंगे, थोड़ी सी समझदारी के साथ कमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए और भोजपुरी के ऐसी साफ सुथरी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबा लें।